Hello everyone, this is Siddharth Patel, welcome to Magnet Brains. Magnet Brains एक कंप्लीट फ्री एजुकेशन प्लेटफॉर्म है। इसका मतलब यह है कि Magnet Brains पर हम आपको दो चैप्टर फ्री में देने के बाद बाकी के चैप्टर्स के लिए हम आपसे कोई फ़ी चार्ज नहीं करते हैं, ना ही कोई सब्सक्रिप्शन की मांग करते हैं। Magnet Brains पर आपकी बुक का पहला चैप्टर से लेकर लास्ट चैप्टर तक ये तमाम चैप्टर्स आपको मिलेंगे, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। आज इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि Federalism का मतलब क्या है। ऑल्दो एक बेसिक इंट्रोडक्शन वाला वीडियो ऑलरेडी बन चुका है, अपलोड हो चुका है, उसमें हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके थे कि Federalism क्या है। Federalism का मतलब बेसिकली ये होता है कि सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट के बीच में जब पावर का डिवीजन होता है, जब पावर शेयर करते हैं, कुछ पावर सेंट्रल गवर्नमेंट के पास और कुछ पावर स्टेट गवर्नमेंट के पास, जब ये दोनों पावर को शेयर करते हैं तब हम बोलते हैं ये है Federalism. ठीक है, तो एक बेसिक कॉन्सेप्ट हम समझ चुके हैं। अब हम इसे थोड़ा सा और जाके डिटेल में समझते हैं। Now learning from disintegration of USSR. ठीक है, अगर हम यूएसएसआर का अगर आप मैप देखो, रशिया आज की तारीख का रशिया पहले यूएसएसआर था, बहुत सारी कंट्रीज थी यहाँ पे, ये सारी कंट्रीज यूएसएसआर का पार्ट थी। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि यूएसएसआर का डिसइंटीग्रेशन हो जाता है, और डिसइंटीग्रेशन इसलिए होता है क्योंकि यहाँ पे एक रीज़न ये था कि यहाँ पे पावर हाईली सेंट्रलाइज थी, इतनी इतना बड़ा देश और यहाँ पे नीचे नीचे वाले लेवल पे कोई पावर ना होना, पावर एक जगह पे होना, तो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन का केओस, लोग भी प्रोटेस्ट करने लग जाते हैं क्योंकि हर इंसान को थोड़ी बहुत ऑटोनॉमी चाहिए। और अगर यूएसएसआर का एग्जांपल देखोगे तो पावर एक जगह कंसंट्रेट होने की वजह से उनकी कंट्री का डिसइंटीग्रेशन हो गया। ठीक है, और आगे देखते हैं तो then one of the reason for its breakup was excessive centralisation, concentration of power and domination of Russia. यहाँ पे हम लोग देख रहे थे कि सारी पावर और ये सब कुछ यहीं पे कंसंट्रेटेड था, इन एरियाज पे, इन रीजन्स पे बिल्कुल ध्यान नहीं दिया जाता था। तो ultimately it's leads to disintegration of USSR, क्योंकि आप सिर्फ इस एरिया को डेवलप करो और इस एरिया को भूल जा रहे हो तो लोग भी प्रोटेस्ट करेंगे। तो इसकी वजह से क्या हुआ, इसकी वजह से हमने डिसइंटीग्रेशन देखा है यूएसएसआर का। ठीक है, story of Czechoslovakia, Yugoslavia, Pakistan and Canada. अगर आप इन सभी कंट्रीज को देखो तो यहाँ पे भी कुछ इस तरीके की ही कुछ स्टोरी है और इस तरीके से ही उनकी कंट्री में कहीं डिसइंटीग्रेशन, प्रोटेस्ट वगैरह ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिली। एक और एग्जांपल मैं आपको समझाता हूँ, पाकिस्तान। जब हमारा देश आज़ाद हुआ था, जब हमारे देश का पार्टीशन हुआ था, जब हमारे देश का पार्टीशन हुआ था तो यहाँ पे था इंडिया, ये हो गया था हमारा, ये हो गया था इंडिया, यहाँ पे था, यहाँ पे था पाकिस्तान, यहाँ पे भी पाकिस्तान, ईस्ट और वेस्ट पाकिस्तान में था ना, ये हो गया ईस्ट पाकिस्तान और ये था वेस्ट पाकिस्तान, ठीक है, वेस्ट पाकिस्तान। तो यहाँ पे हमने देखा सारा जो पावर थी वो सिर्फ और सिर्फ वेस्ट पाकिस्तान के पास में कंसंट्रेट हो गई थी। ईस्ट पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा रिवॉल्ट वगैरह ये सारी चीज़ें होने लग गई थी, इन लोगों को कोई ऑटोनॉमी नहीं मिली। तो ये लोगों ने भी, ये लोगों ने भी प्रोटेस्ट करना शुरू कर दिया और with the help of India ये कंट्री अलग हो गई। अगर यहाँ, अगर यहाँ पे पावर डिवाइडेड होती, थोड़ी पावर इनके पास, थोड़ी पावर इनके पास, तो शायद इनकी कंट्री का डिवीजन हमें देखने को नहीं मिलता। लेकिन यहाँ पे इन ईस्ट पाकिस्तान में कोई पावर नहीं मिली, तो 1971 में क्या हो गया था, ईस्ट पाकिस्तान नहीं रह के क्या एक नई कंट्री बन गई थी, that is Bangladesh, that is Bangladesh. और उसका रीजन यही है कि पावर एक जगह पे कंसंट्रेट होने लग गई। तो इसलिए कहा जाता है कि पावर को हमें थोड़ा सा डिवॉल्व करना होगा, पावर को हमें थोड़ा सा शेयर करना होगा। पावर शेयरिंग वाला ध्यान करो, पावर को थोड़ा सा शेयर करना जरूरी है सो that कोई ऐसी सिचुएशन ना हो, ठीक है। Now story of India. We are a united country for a seven decades, for over a seven decade. What accounts for this achievement? Federal structure of governance. All the countries mentioned above were federation, yet they could not remain unified. Apart from adopting a federal constitution, the nature of federal system and practice of federalism must also be important factor. आज हमारे आज़ादी को लगभग लगभग हम देखें तो 75 साल हो चुके हैं। उसके बाद 75 साल में हमारे यहाँ पे बहुत ज़्यादा स्टेट्स हैं, ठीक है, हमारे यहाँ पे बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी है, लैंग्वेज के नाम पे डाइवर्सिटी है, रिलीजन के नाम पे डाइवर्सिटी है। India is known for its diversity. उसके बावजूद हम इतने अच्छे से रह रहे हैं, इतने अच्छे से पूरी कंट्री को यूनाइट करके चल रहे हैं। हमारी कंट्री में बहुत सारे स्टेट्स हैं, उसके बावजूद as an India as a whole हम अपने आप को बहुत अच्छे से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। इंडिया की टेरिटोरियल इंटीग्रिटी पे हम आंच नहीं आने दे रहे। इसका रीजन क्या है? इसका रीजन है फेडरल डिवॉल्यूशन ऑफ पावर। हमने देखा कि यहाँ पे पावर डिवाइड कर दी गई। पावर तो चलो बहुत सारी कंट्री में डिवाइड होती है, ऐसा नहीं है कि यूएसएसआर और ईस्ट वेस्ट पाकिस्तान में पावर डिवाइडेड नहीं थी, उनके पास भी थी, लेकिन उनके पास फॉर नेम सेक था। लेकिन हमारे कॉन्स्टिट्यूशन बता रहा है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है कि न्यू दिल्ली जो केंद्र सरकार है वो सिर्फ इतना काम करेगी और बाकी जो राज्य सरकारें हैं वो इतना काम करेंगी। तो यहाँ पे लोगों की नीड, लोगों की एस्पिरेशंस को देख के यहाँ पे हमने पावर को डिवाइड किया है। लोगों की नीड, लोगों की एस्पिरेशन, इन तमाम चीज़ों को देख के हमने क्या किया है, इन तमाम चीज़ों को देख के हमने पावर को डिवाइड किया है। पावर को डिवाइड किया तो ऑटोमेटिकली जो गवर्नेंस, गवर्नर, गवर्नेंस स्ट्रक्चर का जो पार्ट है, सरकार किस हिसाब से काम करेगी, तो उसमें केंद्र सरकार के पास भी कुछ ऑटोनॉमी है, राज्य सरकारों के पास भी कुछ ऑटोनॉमी है, इससे कि हम बहुत अच्छे से फंक्शन कर पा रहे हैं as a country whole. India को डाइवर्सिटी के बेसिस पे जाना जाता है, लैंग्वेज, रिलीजन, रेस, वही चीज मैंने बताई। In spite of all these diversity we share a common land mass that is That is unity in diversity. और इतनी डाइवर्सिटी देखने के बाद भी हम इसके साथ में जीते यूनिटी इन डाइवर्सिटी। हम एक है, भले ही हमारे अंदर बहुत सारी अनेकता है, लेकिन उसके बावजूद हम क्या है, हम एक हैं यहाँ पे। Now federalism does not consist of a fixed principle. Federalism as a principle of government have evolved in different situations. American federalism, one of the first major attempt to build a federal polity. It is different from German or Indian federalism. अब Federalism की कोई फिक्स डेफिनेशन नहीं है कि ये चार पॉइंट लिख दे तो Federalism हो गया, जी नहीं, कोई फिक्स डेफिनेशन नहीं है। Federalism भी जो है वो इवॉल्व हुआ है समय के साथ साथ में। जैसे हम देखते हैं कि समय के साथ साथ में चीज़ें इवॉल्व होती है, कॉन्सेप्ट इवॉल्व होते हैं, तो वैसे जो Federalism है वो भी समय के साथ साथ में यहाँ पे इवॉल्व हुआ है बहुत ज़्यादा। जैसे कि एग्जाम्पल लेते हैं, अमेरिकन Federalism को बात करें तो अमेरिकन Federalism में क्या है, coming together of the state है ना, कमिंग टुगेदर, सारे स्टेट मिलके राज्य बना रहे हैं, सारे स्टेट छोटे छोटे स्टेट्स मिलके साथ में आए और उन स्टेट ने राज्य बनाया। लेकिन इंडिया में क्या है, इंडिया में ऐसा हुआ है क्या कि सारे स्टेट्स ने साथ में मिलकर राज्य बनाया? जी नहीं, इंडिया में पहले नेशन बना और इस नेशन से हमने फिर राज्य बनाया। पहले एक कंट्री बनी, फिर कंट्री बनने के बाद हमने डिसाइड किया कि एक स्टेट ये है, एक स्टेट ये है, एक स्टेट ये है, एक स्टेट ये है। इवन आज भी रीऑर्गेनाइज, इवन आज भी हम लोग देखें तो नए स्टेट्स बन, बनते हैं, है ना। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि पहले देश बना और देश बनने के बाद में हमने स्टेट्स बनाए। लेकिन अमेरिका में क्या रहा, जो छोटे छोटे स्टेट्स थे वो छोटे छोटे स्टेट साथ में आए और उन्होंने साथ में मिलकर साथ में मिलकर एक नेशन बनाया, ठीक है। तो उनका था कमिंग टुगेदर, और हमारा कौन सा है, होल्डिंग टुगेदर, मतलब एक यूनियन है जिसने कि सारे स्टेट्स को होल्ड करके रखा है। तो उनका कमिंग टुगेदर Federalism और हमारा होल्डिंग टुगेदर Federalism है। ये कॉम्पिटिटिव के पर्सपेक्टिव के अकॉर्डिंग देखो तो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। क्लियर, समझ में आ गया? तो वहीं पे अगर आप Federalism के हम डेफिनेशन की बात करें तो हर कंट्री की अलग-अलग डेफिनेशन है, हर कंट्री का अलग-अलग है। इंडिया की जर्मनी से अलग है, जर्मनी की अमेरिका से अलग है, इंडिया की अमेरिका से अलग है। और Federalism as an concept India में भी हम लोग देखते हैं federalism as an concept evolve हुआ है। एक चीज और, हमारे यहाँ कौन सा आर्टिकल है, पहला आर्टिकल क्या है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल वन, आर्टिकल वन हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का कहता है India that is Bharat shall be union of state, मतलब कि पहले यूनियन है उसके बाद में स्टेट्स बने हैं। India that is Bharat shall be union of state, मतलब यूनियन के पास ज्यादा पावर दिया। ऑल्दो हम देख रहे हैं कि यहाँ पे स्टेट्स भी है, सेंट्रल गवर्नमेंट भी है, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन ने भी केंद्र सरकार को ज्यादा पावर दी है और राज्य सरकार को थोड़ी सी कम दी है, बट तो भी अच्छी खासी पावर है राज्य सरकार के पास भी। क्लियर है? ये हम जैसे जैसे चैप्टर में आगे बढ़ेंगे तो कमिंग वीडियोस में आपको ये सारे टॉपिक्स और यहाँ पे क्लियर हो जाएंगे, तो उसमें भी कोई इशू नहीं है।
ठीक है। Now few key ideas and concept associated with the federalism. कुछ कुछ आइडियाज और कुछ कॉन्सेप्ट्स को समझते हैं Federalism को देखते हुए। Federalism, institutional mechanism to accommodate two sets of polities. Each government is it, it Each government is autonomous in its own sphere. In some federal country, there is a system of dual citizenship. India has only single citizenship. Federalism में हम लोग देखते हैं कि यहाँ पे दो इंस्टीट्यूट को अकोमोडेट किया जाता है, जैसे केंद्र सरकार हो गई, राज्य सरकार हो गई, दोनों इंस्टीट्यूट को अपनी अपनी ऑटोनॉमी दे दी जाती है और लोग भी बड़े खुश रहते हैं कि उनको भी थोड़ी सी ऑटोनॉमी मिल रही है। ठीक है, सिर्फ एक सरकार के द्वारा गवर्न नहीं हो रहे, उनके पास एक और स्टेट गवर्नमेंट है। केंद्र सरकार से कुछ नहीं तो राज्य सरकार, राज्य सरकार से कुछ नहीं तो केंद्र सरकार। ठीक है, यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि कुछ कुछ देश में, जैसे अमेरिका में क्या होता है, डुअल सिटीजनशिप का कॉन्सेप्ट है। जैसे डुअल सिटीजनशिप मतलब कैसे कि अगर कोई स्टेट है तो एक स्टेट की नागरिकता और एक पूरी कंट्री की नागरिकता। तो अमेरिका में क्या है, डुअल सिटीजनशिप। अगर आप पर्टिकुलर, आप पर्टिकुलर, आप जिस स्टेट में रहते हैं उस स्टेट की सिटीजनशिप एज वेल एज पूरी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की सिटीजनशिप, तो दो नागरिकता मिलती है, दो सिटीजनशिप उन्हें मिलते हैं। लेकिन इंडिया में ऐसा कोई कॉन्सेप्ट है क्या? जी नहीं। इंडिया में सिंगल सिटीजनशिप का कॉन्सेप्ट है कि पूरे देश में कोई भी रह रहा है वो इंडियन है, उसकी एक ही चीज है, एक ही सिटीजनशिप है। ऐसा नहीं है कि मध्य प्रदेश की एक नागरिकता लो, मध्य प्रदेश की सिटीजनशिप लो, फिर यहाँ पे इंडिया की सिटीजनशिप लो, ऐसा नहीं है। इंडिया में सिंगल सिटीजनशिप का कॉन्सेप्ट है, वहीं अमेरिका में डुअल सिटीजनशिप का कॉन्सेप्ट है। क्यों? क्योंकि अमेरिका में कमिंग टुगेदर, वहां पे स्टेट्स को ज्यादा इंपॉर्टेंट है, हमारे यहाँ होल्डिंग टुगेदर, यहाँ पे हमारा केंद्र सरकार यूनियन को ज्यादा इंपॉर्टेंस दी गई है। तो इंडिया में सिंगल सिटीजनशिप का यहाँ पे कॉन्सेप्ट है। People have two sets of identities and loyalties. ठीक है, यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि जो लोग होते हैं उनको दो सेट्स ऑफ आइडेंटिटी और लॉयलिटीज देखने को मिलता है। जैसे जो गुजरात में है तो वो बोलता है मैं गुजराती हूँ, राजस्थान वाला मैं मारवाड़ी हूँ। ठीक, तो यहाँ पे महाराष्ट्र में जो अपने आप को मराठा बोल देता है, तो यहाँ पे सबको अपनी आइडेंटिटी भी प्रिजर्व करने का मौका दिया है। ये जो फेडरल स्ट्रक्चर है, ये जो Federalism है, इससे लोग अपनी आइडेंटिटी को भी बचा रहे हैं। तो एक आइडेंटिटी तो क्या हो गई, एक आइडेंटिटी हो गई तुम गुजराती हो, मैं मराठी हूँ, ठीक है, वो मारवाड़ी है, ऐसी हो गई। लेकिन उसके बाद में हमारी एक और जो सबसे इंपॉर्टेंट आइडेंटिटी है वो क्या है कि हम सब भारतीय हैं, वी ऑल आर इंडियन. तो यहाँ पे टू सेट्स, यहाँ पे हमें दो सेट्स मिल रहा है। पहला हम सबसे most important we all are Indian, और सेकंड मराठी गुजराती। तो यहाँ पे Federalism में इसने दो टू सेट्स ऑफ आइडेंटिटी भी दी है। ठीक है, The detail of this dual system of government are generally split out in our written constitution. Supreme and which is also a source of power of both sets of government. Subjects which are concerned with nation as a whole are responsibility of union. Subjects which are concerned with the regional or local matter are responsibility of state. अब यहाँ पे किसके पास कितनी पावर है, केंद्र सरकार के पास कितनी पावर होगी, राज्य सरकार के पास कितनी पावर होगी, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास कितनी पावर और स्टेट गवर्नमेंट के पास कितनी पावर है, ये सारी चीजें कहाँ से पता चलेगी? हमारे कॉन्स्टिट्यूशन, रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन है ना, तो रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन में सारी चीजें बताई गई है कि सेंट्रल गवर्नमेंट के पास ये ये पावर है और स्टेट गवर्नमेंट के पास ये ये पावर है। जो इश्यूज एकदम नेशनल इंपॉर्टेंस के हैं, डिफेंस हो गया, फॉरेन पॉलिसी हो गई, तो ये सेंट्रल गवर्नमेंट के पास हो गई। और कोई रीजनल और लोकल इश्यूज हैं तो वो किसका पार्ट हो गया, वो हो गया स्टेट गवर्नमेंट का। तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ये सारी चीजें मेंशन है जो कि आप लोग कमिंग वीडियोस में पढ़ेंगे भी, ठीक है। तो अभी के लिए आप इतना समझे कि कॉन्स्टिट्यूशन में ये सारी चीजें मेंशन है कि कौन सी गवर्नमेंट के पास में कितनी पावर है। To prevent conflict between the center and state, there is an independent judiciary to settle the dispute. अब कई बार ये होता है कि पावर का टसल हो जाता है केंद्र सरकार और राज्य सरकार में, है ना, सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट में कई बार हम लोग पावर का टसल देखते हैं। तो इसके लिए क्या है, इसके लिए जुडिशरी है। जुडिशरी में अब मैंने आपको जुडिशरी वाला चैप्टर पढ़ा दिया है, उसका ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन क्या है। ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन में ये बताया कि अगर केंद्र और राज्य सरकार के बीच में कोई भी झपट होती है, मतलब उनका कोई पावर का टसल होता है या कोई डिस्प्यूट होता है, तो वो सीधा और सीधा सुप्रीम कोर्ट के पास जाएगा, हाई कोर्ट के पास नहीं जाएगा। तो चीजों को लिंक करो जो मैंने पिछले वाले चैप्टर में पढ़ाई है, ये सारी चीजें आपको कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में पूछी जाएगी। कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के पर्सपेक्टिव से ये सारी चीजें बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच में डिस्प्यूट है तो सुप्रीम कोर्ट सुलझाएगी, दो स्टेट्स के बीच में डिस्प्यूट है तो सुप्रीम कोर्ट सुलझाएगी। क्लियर है? ये सारी चीजें आपको यहाँ पे समझ में आ गई। Despite the recognized concept, federalism is an evolving principle. हम इतने सारे कॉन्सेप्ट हमने पढ़े, इतने सारे रिकॉग्नाइज्ड कॉन्सेप्ट हमने पढ़े, इसके बावजूद हम लोग देख रहे हैं कि Federalism एक इवॉल्विंग प्रिंसिपल है। ये सारी चीजें हैं, इन फ्यूचर और भी बहुत सारी चीजें एड ऑन हो जाएगी, क्योंकि जैसे देश आगे बढ़ता है वैसे उसकी पॉलिटी, वैसे उसके इंस्टीट्यूशंस भी आगे बढ़ते हैं, वैसे वो चेंज होते रहते हैं, काम करने का तरीका थोड़ा सा बदलते रहता है, कॉन्स्टिट्यूशन में थोड़े बहुत अमेंडमेंट आ जाते हैं। तो Federalism भी अपने आप को इवॉल्व कर रहा है। Real politics, culture, ideology and history determine the actual working of federal federation. ठीक है, जो पॉलिटिक्स चल रही है आज की तारीख में, जो कल्चर है, जो हमारी हिस्ट्री है, जो आइडियोलॉजीज हैं, ये सारी चीज़ें हमें मदद, ये सारी चीज़ें डिटरमाइन करती है कि एक फेडरेशन कैसे काम करेगा, एक राज्य और एक स्टेट कैसे काम करेंगे। हमारी हिस्ट्री को थोड़ा सा याद करो तो इंडिया का पार्टीशन हुआ, पार्टीशन हुआ तो पाकिस्तान अलग बना, तो उस समय हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने देख लिया था कि मुस्लिम लीग जो है वो सेपरेट नेशन की डिमांड कर रही है।
अब इंडिया में इतने सारे प्रिंसली स्टेट्स, इंडिया में हम लोग देख रहे थे इतनी ज़्यादा डाइवर्सिटी, मैं मराठी, वो गुजराती, इन सबको अकोमोडेट करने के लिए इनको थोड़ा सा पावर देना था। अगर इन सबको एक साथ में लेके आना है तो इनको पास पावर देना पड़ेगा, तो इसलिए Federalism वाला प्रिंसिपल आया। तो यहाँ पे हिस्ट्री, आइडियोलॉजी, कल्चर, ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस करती है कि Federalism कैसे आगे बढ़ता है। एग्जाम्पल मैंने बता दिया आपको। Working of federalism, a culture of trust, cooperation, mutual respect and restraint helps to fed and restraints help the federation to function smoothly. Domination of single unit, state or linguistic group can generate a deep resentment among the people. जो Federalism है वो ट्रस्ट से, कॉपरेशन से, ठीक है, इन सबसे काम करता है। ऐसा नहीं है कि ज़बरदस्ती अपने काम थोप दो। इंडिया इसलिए सक्सेसफुल है क्योंकि सारे स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट साथ में मिलकर काम कर रही है। नो डाउट थोड़े बहुत डिस्प्यूट होते हैं, वो जेन्युइन है, मतलब वो हो ही जाते हैं, इतनी बड़ी कंट्री है। लेकिन ओवरऑल देखें तो हम सब साथ में मिलकर काम कर रहे हैं, तो इसलिए हमारा फंक्शन बहुत स्मूथली चल रहा है। अगर सिर्फ केंद्र सरकार अपना सारी चीज़ें हमारे ऊपर थोप दे तो हो सकता है लोग रिवॉल्ट कर दे, ठीक है। तो यहाँ पे इसलिए हमने देखा कि दो यूनिट्स है तो एक बैलेंस बना हुआ है। This situation could lead to demand for secession by the by the aggrieved units और could even result into civil war. वही वाली बात है कि अगर किसी एक गवर्नमेंट ने ज़्यादा इंक्रोच करने की कोशिश करी तो लोग अलग होने की बात करने लग जाते हैं, सिविल वार वाली चीज़ें हो, शुरू हो जाती है। इसलिए हम लोग देखते हैं कि एक कॉपरेशन होना ज़रूरी है सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट के बीच में, ताकि जो Federalism का जो सिस्टम है, Federalism एज एन आइडियोलॉजी है, वो बहुत अच्छे से काम करे, ठीक है। Federalism यहाँ पे क्या है, आईएसएम। तो जिस शब्द में आईएसएम आ जाता है वो क्या करता है, वो एक आइडियोलॉजी को डिनोट कर रहा है, ठीक है। जैसे नेशनलिज्म है, एग्जाम्पल लेते हैं, नेशनलिज्म, नेशनलिज्म हो गया, फेमिनिज्म हो गया, सोशलिज्म हो गया, सोशलिज्म हो गया, Federalism हो गया। अब यहाँ पे क्या है, बहुत ध्यान से समझो। यहाँ पे अगर तुम लोग देखोगे तो यहाँ पे सब पे ISM, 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 ये जिस जिस शब्द के पीछे आईएसएम लगता है वो क्या करता है, वो एक आइडियोलॉजी को डिनोट कर रहा है, एक पर्टिकुलर आइडियोलॉजी का। एक विमेन की राइट के बारे में बात कर रहा, एक जो इनइक्वालिटी है सोसाइटी में उसके बारे में बात कर रहा है, एक एज अ नेशन की बात कर रहा है, Federalism बात कर रहा है कि Federalism एज एन आइडियोलॉजी बात करता है, Federalism एज एन आइडियोलॉजी बात करती है कि जो पावर है वो डिवाइडेड रहना चाहिए सेंटर और स्टेट के बीच में। तो हर आइडियोलॉजी आईएसएम एक पर्टिकुलर आइडियोलॉजी को डिनोट करता है। तो Federalism as an ideology denote कर रही है कि पावर जो है वो डिवाइडेड रहना चाहिए, पावर शेयरिंग के बेसिस पे रहना चाहिए केंद्र और राज्य सरकार के बीच में। क्लियर है?
आई थिंक सारी चीज़ें आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी, सारी चीज़ें आपको बहुत अच्छे से यहाँ पे क्लियर होगी। Magnet Brains के वीडियो आप लोग यूट्यूब से एक्सेस कर सकते हैं, लेकिन बहुत बार ये होता है आपकी तरफ से हमें ये शिकायत आती है कि सर हमको यूट्यूब पे वीडियो नहीं मिल रहे हैं। तो इसका सोल्यूशन Magnet Brains लेके आया है, वो है Magnet Brains की वेबसाइट। Magnet Brains की वेबसाइट पे पहुंचने के लिए सिंपली आप लोग गूगल पे जाइए, गूगल पे magnet brains डॉट कॉम लिख के सर्च पर क्लिक कीजिए। जैसे ही आप ये करोगे वेबसाइट ओपन अप हो जाएगी, वहां से आप सभी वीडियोस को एक्सेस कर सकते हैं। सर बहुत ज़्यादा आलसी आ रही है, कौन वेबसाइट पे जाएगा, क्या करें? अच्छा, बहुत ज़्यादा आलसी आ रही है तो सीधे सीधे प्ले स्टोर पे जाओ। प्ले स्टोर से क्या कर लो, प्ले स्टोर से आप लोग Magnet Brains का ऐप डाउनलोड कर सकते हैं और उस ऐप के माध्यम से भी आप इन सारे वीडियोस को यहाँ पे एक्सेस कर सकते हैं। ऐप के माध्यम से आपसे सारी चीज़ें हो जाएगी। Magnet Brains पर आपके सैम्पल पेपर वगैरह की बुक्स, ई बुक, सारी चीज़ें अवेलेबल है। उसकी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई है, तो आप वहाँ पे चेक कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी बुक, ई बुक से पढ़ना हो, सैम्पल पेपर वगैरह सॉल्व करना हो, तमाम तरीके की इंपॉर्टेंट चीज़ें आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से, ये सभी चीज़ें Magnet Brains पर अवेलेबल है। ये इनके बारे में कैसा पता करें तो लिंक दी गई है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। Magnet Brains पर एकदम 100% फ्री कंटेंट है, चाहे आपका ये ऐप से आप वीडियोस पढ़ रहे हैं, कुछ भी पढ़ रहे हो, 100% फ्री वीडियोस अवेलेबल हैं Magnet Brains पर, वो भी हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ में। साथ ही साथ में Magnet Brains पर ये तमाम कोर्सेज भी पढ़ाए जाते हैं, इन सभी के भी वीडियोस एकदम 100% फ्री है। आपका CUET हो गया, cbse English Hindi medium हो गया, ये तमाम तरीके की चीज़ें आपको Magnet Brains पर मिल जाएगी। आप लोग Magnet Brains को साथ ही साथ फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम हैंडल से, फेसबुक पेज से, ट्विटर पे, टेलीग्राम वाले ग्रुप में ज्वाइन हो जाइए। साथ ही साथ Magnet Brains के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और क्योंकि Magnet Brains आपको एकदम फ्री एजुकेशन प्रोवाइड कर रहा है, तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा Magnet Brains के बारे में बताइए, अपने स्कूल, कॉलेज, ट्यूशन भाई बहनों को बताइए। साथ ही साथ वीडियो को लाइक कीजिए। मुलाकात होगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।